Hello guys, welcome back to another episode of Pokemon Fire Red Randomize Nuzlocke challenge. अब तक हमने चार जिम बैच जीत लिए हैं और आगे आज हम अपने पांचवें जिम बैच की तरफ कंटिन्यू करेंगे। आज के इस एपिसोड में हम टीम लीडर बॉस जियोवानी को हराएंगे और राइवल बैटल करेंगे। आज का ये एपिसोड काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मेरे पोकेमॉन्स की लेवल काफ़ी कम है और एक भी क्रिटिकल हिट या सुपर इफेक्टिव मूव मेरे पोकेमॉन को ख़त्म कर सकती है। तो आइए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप लोगों ने बोला, मैंने अपनी टीम में होंडोम को रखा और माकुइटा को भी निकाल लिया। अब मेरे पास एक अच्छा फायर टाइप पोकेमॉन था और फाइटिंग टाइप पोकेमॉन भी। अपने पोकेमॉन्स को निकालने के बाद मैं टीम रॉकेट हाइड आउट गया ताकि टीम रॉकेट बॉस को हरा सकूं। पहले टीम रॉकेट मेंबर के पास पहला पोकेमॉन कम्बस्कन था, जिसके लिए मैंने अपना पोकेमॉन चेंज किया और मेरे चंपकलाल ने इसको आराम से हरा दिया। फिर दूसरा पोकेमॉन भी फायर टाइप पोनीटा था, उसको भी मेरे चंपकलाल ने आराम से हरा दिया। इसके बाद मैं टीम रॉकेट हाइड आउट में नीचे गया और बाकी के बचे हुए टीम रॉकेट मेंबर्स को भी हराया। इसमें मुझे कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं हुई, बस कुछ अच्छे अच्छे पोकेमॉन्स मिले जैसे कि ब्लेजिकन, लेटियाज, रेजाइस, ग्लेली, लेकिन मुझे इन सभी को हराने में कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। इन सभी ट्रेनर्स को हराने के बाद अब टाइम था जी टीम रॉकेट बॉस जियोवानी को हराने का। जियोवानी के पास पहला पोकेमॉन फैनफी था, जिसको मैंने फायर टाइप होंडूम से ही हराने का सोचा क्योंकि मुझे पता था कि फैनफी इस लेवल पे कोई भी ग्राउंड टाइप अटैक नहीं सीखती, लेकिन इसको हराने में थोड़ा टाइम लग रहा था, इसलिए मैंने चंपकलाल को बुलाया और वाटर पल्स और वाटर गन से इसको हरा दिया। इसके बाद जियोवानी के पास जाटू पोकेमॉन निकला, जिसको मैंने चंपकलाल से हरा दिया। पहले रॉकटॉम में काफ़ी हेल्थ कम हुई थी जाटू की, लेकिन फिर दूसरे वाटर पल्स से वो थोड़ा बच गया। फिर उसको मैंने दोबारा वाटर गन यूज़ करके हरा दिया। जियोवानी के पास तीसरा पोकेमॉन ऑक्टिलरी था, जिसके लिए मेरे पास कोई भी स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन नहीं था, इसलिए मैंने सोचा चंपकलाल से इसको सुलाएंगे फिर इसको आराम से हराएंगे। मैंने चंपकलाल का यान यूज़ करके जाटू में स्विच कर लिया, लेकिन उससे भी कुछ खास डैमेज नहीं हुआ। तो फिर मैंने बीड़े में स्विच किया और बीड़े ने इसको सीक्रेट पावर से हराया। इसी के साथ ही मैंने टीम रॉकेट बॉस जियोवानी को हरा दिया और मुझे सिल्प स्कोप मिल गया। अब इसके बाद मैं पोकेमॉन टावर जा सकता हूँ और अपनी जर्नी कंटिन्यू कर सकता हूँ।
लेकिन उससे पहले इस सिटी में अभी कुछ काम करने बाकी थे, जैसे कि ये चाय लेना, फिर फ्रेश वाटर से कुछ नए टीएम्स लेना जो कि खास यूज़फुल नहीं है, लेकिन पोके पोकेमार्ट में कुछ अच्छे टीएम मिलेंगे जैसे कि डिग और ब्रिक ब्रेक, वो हम बाद में ख़रीदेंगे। ये काउंटर अभी नहीं सिखा रहा मैं किसी को। मैंने यहाँ से डिग और ब्रिक ब्रेक और सीक्रेट पावर अटैक्स ले लिए जो कि काम आएंगे। और फिर मैं अपना इस रूट का पहला Pokemon पकड़ने चला गया। यहाँ पर मुझे पहला Pokemon मिला लूनाटोन। लूनाटोन को पकड़ने के लिए मैंने अब्दुल का एम्बर यूज़ किया, लेकिन रॉक थ्रो से काफ़ी ज़्यादा डैमेज हुआ तो मैंने Pokemon स्विच किया चंपकलाल में, और चंपकलाल ने एक वाटर गन यूज़ किया। उसके बाद मैंने इस लूनाटोन को पकड़ लिया। इस लूनाटोन को मैंने निकनेम दिया नटू काका, और आगे अपना फ्लाई एच एम लेने के लिए चला गया, लेकिन उससे पहले बीच में इस जोड़ी को हरा दिया। अब फाइनली मुझे इसके पास एच एम टू मिल गया जो कि फ्लाई था, और मैंने ये फ्लाई अपने जाटू को सिखाया। ये अब टेली, क्योंकि मेरे पास फ्लाई आ चुका था तो अब टेलीपोर्ट की ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, इसलिए मैंने इसको फ्लाई सिखाया और अपने बाकी पोकेमॉन्स को भी कुछ अच्छे अटैक्स सिखाए। सबसे पहले बीड़े को डिग सिखाया, उसके बाद माकुहिटा को डिग और ब्रिक ब्रेक सिखाया, फिर लास्ट में अब्दुल को भी मैंने सीक्रेट पावर सिखाया। अब मेरी टीम रेडी थी आगे कंटिन्यू करने के लिए अपने न्यू अटैक्स के साथ, लेकिन उससे पहले अभी मुझे एक और Pokemon लेना था जो पहले ईवी मिलती थी, उसकी जगह मुझे मिला सिफ्ट्री। इसको मैंने निकनेम बागा दिया। फिर मैं गार्ड को चाय पिलाकर सेफ्रॉन सिटी गया और वहाँ पे साइकिक टीएम लिया और फिर फाइटिंग डोजो में फाइट करने चला गया। लेकिन इस डोजो में पोकेमॉन्स की लेवल काफ़ी ज़्यादा आई थी। पहले ही Pokemon पुचियाना की लेवल थर्टी वन थी, उसको तो मैंने हरा दिया, लेकिन मुझे पता था कि अभी इस डोजो में मुझे काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि मेरे पोकेमॉन्स की लेवल इनसे काफ़ी कम थी। बल्बासौर और गोल्डन को भी मैंने बाद में हरा दिया। अगले Pokemon ट्रेनर के पास ग्रिमर और मैस्क्रेन था, उसको भी मैंने बीड़े से हरा दिया। अभी इस डोजो में सिर्फ बीड़े ही था जिसकी लेवल इन Pokemon से ज़्यादा थी, बाकी सभी Pokemon की लेवल कम थी, इसलिए मैंने ज़्यादा कोई रिस्क नहीं लिया और बीड़े बीड़े को यूज़ करके इन सभी ट्रेनर्स को हरा दिया। लास्ट वाले ट्रेनर के पास राइकू मिला, जिसके लिए मेरा बीड़े परफेक्ट था और बीड़े ने डिग अटैक यूज़ करके इसको हरा दिया।
ये उसके पास दूसरा पोकेमोन सील था जिसको भी हराने में कोई खास प्रॉब्लम नहीं हुई। और तीसरा पोकेमोन स्लैकिंग था। इस स्लैकिंग की एचपी बहुत ज़्यादा होती है, एचपी और डिफेंस, इसीलिए इसको हराने में काफ़ी टाइम लगा क्योंकि इसकी एचपी बहुत कम डैमेज हो रही थी और मेरे बाकी सभी पोकेमोन को ये आराम से ख़त्म कर सकता था। इसीलिए मैंने भिड़े को यूज़ करके इसको धीरे धीरे हराया और फिर मैंने अपने सभी पोकेमोन्स को हील कराया और वापस डोजो मास्टर के साथ फाइटिंग के लिए चला गया। नॉर्मली ये पोकेमोन कोई ख़ास चैलेंजिंग नहीं है, लेकिन ये ग्रास टाइप है और मेरा चंपकलाल इससे फोर टाइम्स वीक है, इसीलिए मैंने मंगू को लिया। लेकिन इसने फेंट अटैक यूज़ किया जो कि डार्क टाइप था, मेरे मंगू पर सुपर इफेक्टिव लगा और मेरा मंगू इसी के साथ ख़त्म हो गया। फिर मैंने अब्दुल को यूज़ करके इसको हराने की कोशिश की एम्बर से, लेकिन एम्बर से काफ़ी कम डैमेज हो रहा था और मेरे अब्दुल की हेल्थ रेड हो चुकी थी, इसलिए मैंने इसको स्विच किया बीड़े में और बीड़े ने इसको फिर आराम से हरा दिया। कैक्टन को हराने के बाद डोजो मास्टर के पास दूसरा पोकेमोन लैपरेस था जो कि वाटर टाइप था और मेरे काफ़ी पोकेमोन्स के सामने ये स्ट्रॉन्ग था, इसीलिए इसीलिए मैंने बीड़े को यूज़ किया है। उसने लैपरेस ने पहले ही अटैक में पेरिस सॉन्ग यूज़ किया जिससे कि कोई भी पोकेमोन तीन टर्न्स में फेंट हो जाता है, इसीलिए मैंने रिस्क ना लेते हुए बीड़े को स्विच कर लिया और सुंदर को ले आया ताकि सुंदर के ब्रिक ब्रेक से इसको हरा सकूँ। सुंदर ने कन्फ्यूज़न में खुद को ये हिट किया, लेकिन तब तक लैपरेस का पेरिस सॉन्ग काउंट जीरो हो चुका था और वो फेंट हो गई। इसी के साथ हमने लास्ट ट्रेनर को भी हरा दिया। अब हम इन दो पोकेमोन में से किसी एक को चूज़ कर सकते हैं। हमें टोरस और स्लोब्रो में से किसी एक को चूज़ करना था, तो मैंने स्लोब्रो को चूज़ किया और इसको नाम दिया रोशन। फिर मैं पोकेमोन सेंटर गया और अब टाइम था अपने हारे हुए पोकेमोन को रिलीज़ करने का। जाटू जिसने बहुत अच्छा किया था अब तक और लेवल 27 का हो चुका था, लेकिन अब हमें इसे रिलीज़ करना पड़ा और इसकी जगह कोई और दूसरा पोकेमोन लेना पड़ेगा। स्लोब्रो भी एक साइकिक टाइप था, लेकिन मैंने सिफ्ट्री को लिया जो कि एक ग्रास टाइप है और थोड़ी अच्छी कवरेज देता है, और मैंने सिफ्ट्री को एरियल एस सिखा दिया। अब चलते हैं अपने राइवल बैटल के लिए। मेरे राइवल के पोकेमोन भी रैंडमाइज है तो मुझे पता नहीं इसके पास कौन सा मिलेगा। राइवल के पास पहला पोकेमोन पाइलोस्वाइन था जिसके लिए मैंने वाटर पल्स यूज़ किया और काफ़ी अच्छा डैमेज हुआ। फिर दूसरी वाटर गन से उसको हरा दिया। फिर राइवल के पास दूसरा पोकेमोन मैगेनियम था जिसके लिए मैंने अब्दुल को बुलाया। अब्दुल को पहले ही टर्न में उसने पॉइजन कर दिया और फिर दोबारा सिंथेसिस यूज़ किया, इसीलिए इस मैगेनियम को हराने में थोड़ा टाइम लगा, लेकिन इसको आराम से हरा दिया। फिर राइवल के पास तीसरा पोकेमोन रेड कैट था उसके लिए मैंने सुंदर यूज़ किया ताकि ब्रिक ब्रेक से इसको हरा सकूँ और उसको एक ही ब्रिक ब्रेक में हरा दिया। सुंदर की लेवल ट्वेंटी टू हो गई और राइवल के पास अगला Pokemon विगली टफ था, जिसके लिए मैंने फिर से ब्रिक ब्रेक यूज़ किया और इसको भी हरा दिया। अब राइवल के पास लास्ट Pokemon सेप्टाइल था। इसके लिए मैंने super effective twin needle use किया, जो जिसने पॉइजन किया, लेकिन इतने में ही सेप्टाइल ने इसको क्विक अटैक करके हरा दिया। पिछला क्विक अटैक क्रिटिकल हिट था, जिसकी वजह से मेरा एक और Pokemon हार गया और मुझे इसको भी रिलीज़ करना पड़ेगा। मैंने बीड्रिल को इसीलिए कंटिन्यू किया क्योंकि वो ग्रास टाइप के लिए फोर टाइम्स डिफेंसिव था, बग और पॉइजन टाइप था, लेकिन फिर भी इसको बुरी किस्मत के साथ मैंने इसको भी लूज़ कर दिया। अभी जाके वापस सुंदर को रिलीज़ करना पड़ेगा। पहले मैंने पोकेमॉन्स को ठीक कराया और फिर सुंदर को रिलीज़ कर दिया। सुंदर इस एपिसोड में हारने वाला दूसरा Pokemon था जिसको मैंने रिलीज़ किया और अब मेरे पास कोई खास Pokemon नहीं था, इसीलिए मैंने पिकाचू को ही विड्रा कर लिया। फिर मैं वापस Pokemon टावर गया और इस बार पिकाचू को स्विच ट्रेन कर रहा था। तभी मुझे मेरा इस Pokemon टावर का पहला Pokemon विगली टफ मिला और इसको मैंने पकड़ लिया। इस विगली टफ को पकड़ने के बाद मैंने इसको निकनेम दिया माधवी। इसके बाद मैंने पिकाचू को धीरे धीरे स्विच ट्रेन किया ताकि उसको भी बाद में यूज़ कर सकूँ, लेकिन उस इसके इसके आगे ये गेम काफ़ी डिफ़िकल्ट होने वाला है क्योंकि मेरे पोकेमॉन्स की लेवल कम है और कुछ अच्छे अच्छे पोकेमॉन्स मैंने लूज़ कर दिए। मैंने शुरू से अब तक काफ़ी पोकेमॉन्स खोए हैं, जिसमें बबीता जी, जेठालाल, मेरा स्टार्टर Pokemon पोपट, मंगू और सुंदर है। इनको मैंने, इन सभी को मैंने Pokemon बैटल्स में लूज़ कर दिया। कभी क्रिटिकल हिट लगा, कभी सुपर इफेक्टिव मूव। अब पता नहीं आगे गेम में कितने और Pokemon लूज़ करने हैं। कोशिश करूँगा कि आगे गेम में ज़्यादा Pokemon लूज़ ना करूँ। मैं ऐसा सोच ही रहा था, लेकिन तभी कुछ अनएक्सपेक्टेड हुआ। मेरे सामने लायरोन आया, जो कि एक रॉक और स्टील टाइप है और इसके लिए फाइटिंग टाइप चार गुना लगता है, इसीलिए मैंने टप्पू को लिया और इसने टप्पू को एक क्रिटिकल हिट से हरा दिया। इसी के साथ मेरा एक और Pokemon हार गया और इस एपिसोड में अब तक मैंने टोटल तीन Pokemon खो दिए, जिसमें सबसे ज़्यादा दुख ये टप्पू को खोने पे हुआ क्योंकि ये एक अच्छा Pokemon बन सकता था। और फिर से मैंने एक, मेरा एक और फाइटिंग टाइप Pokemon खो दिया। एक एपिसोड के लिए मैंने काफ़ी सारे Pokemon खो दिए हैं, इसीलिए अभी आज के लिए मैं एक गेम यहीं पर सेव करूँगा और कोशिश करूँगा कि आगे आने वाले एपिसोड्स में ज़्यादा Pokemon ना खोऊँ। लेकिन नेक्स्ट एपिसोड से पहले आप मुझे कमेंट करके बताओ कि मुझे मेरे नए पोकेमॉन्स का क्या नाम रखना चाहिए, क्योंकि मैंने तारक मेहता के सभी कैरेक्टर्स यूज़ कर लिए हैं। Thank you for watching.